व्यक्ति को ग्यान और कर्म दोनों को एक ही सम्मान रूप से देखना चाहिए यानि एक ही नजरिया होना चाहिए कई बार व्यक्ति कर्म की बड़ी बड़ी बाते करता है परन्तु जब वो खुर उस्तीती में होता है तब वो अपने भले के लिए सोचता है वह इस कारण दूसरों के बारे में अहित भी सोच सकता है इसलिए हमेशा याद रखना हमें कर्म और ग्यान को एक ही नजरिये में देखना चाहिए जब व्यक्ति का कर्म अपने स्वार्च के लिए होता है तो ग्यान की बाते भूल जाता है और इस कारण वे अंजाने में दूसरों का अहित भी सोच सकता है इसलिए ग्यान और कर्म को सद्याव एक ही नजरिये से देखना चाहिए और ऐसा करने से हम सही गलत और पापुनिया के बीच में अच्छी तरह फरक कर सकते हैं और सद्याव वही कर्म कीजिए जिसकी ग्यान हमें इजाजत दे ऐसा सोचने से संसार के सारे व्यक्ति मानव कल्यान के हित में सोचेंगे क्या यह सत्या नहीं है? स्वयाम विचार कीजेगा